योन्तह प्रविश्यम्मवाच्यमिमाम् प्रसुत्ताम् संजीव यत्यखिलश दिधरह स्वधामनाम् अन्याश्यहस्तचरण श्रवनत्वगादीन् प्राणान्नमो भगवते पुरुशायतुभ्यम् श्री वीर राघव दयार द्रक्रिपावतारम् श्री जानकीष पदपत्म पराग भिंगम् श्री श्री धरारिय चरणाम बुजलग्न मौलिम् श्री देशिकारिय घनशाव गुरुम् नमाम हैं संसार की अलत क्या है किसी कुछ चेन नहीं है बिल्कुल चेन नहीं है सब व्याकुल हो रखे हैं तडब रहे हैं पैसा कम है तो भी तडब रहे हैं पैसा ज्यादा है तो भी तडब रहे हैं शरीर से बिमार हैं तो भी तडब रहे हैं शरीर से स्वस्त हैं तो मन से व्याकुल हैं कोई खुद के दुख से दुखी है तो कोई दूसरे के सुख से भी दुखी है राग दी शल कपट ऐसे उल्जे हैं इन सब में चेन बिल्कुल नहीं लगता होगा आपको दूसरे के बारे में उसकी बड़े भवन को देखकर उसकी बड़ी बिल्डिंग को देखकर कि वह सुखी है पर सुखी कौन है ये तो उसका मन जानता है या भगवान जानते है किसी संत ने कहा इस बारे में कोई तन दुखी कोई मन दुखी कोई धन बिन रहे उदास कोई शरीर से दुखी है कोई मन से दुखी है कोई धन के बिना उदास हो रहा है तो भी कोई सुखी ही? कोई तो सुखी होगा? संत ने कहा थोड़े थोड़े सब दुखी अरे भी कोई तो सुखी होगा? कि हाँ सुखी वही है, सुखी राम के दास जो संसार की आशाओं के दास नहीं रहे, जिन्होंने संसार की आशाओं त्याग दी जो राम जी के दास बन गए, वास्तम में वही सुखी और कोई सुखी नहीं संस्कित नीदी शास्त्र में एक बड़ा सुंदर्श लोक है आशाया ये दासा हा, ते दासा हा सर्व लोकस्य आशा ये शाम दासी, ते शाम दासा यते लोक है जो आशा के दास है, जो कामनाओं के दास है, कि वो मुझे ये देगा, वो मेरा ये काम कर देगा उससे मुझे ये मिल जाएगा, जो आशाओं के दास है, इच्छाओं के दास है, लालसाओं के लोग के कामनाओं के दास है, वो पूरे संसाल के दास है क्योंकि उस सबसे इच्छाई करने हैं कि उससे मुझे मिलेगा उससे मुझे मिलेगा लेकिन जिसने आशा ट्याग दी संसार से जिसने आशा ट्याग दी या तो आशा होनी ही नहीं किसी से और या फिर जो कहते हैं ने आशा एक रामजी से दूजी आशा छोड़ दे तो या तो आशा होनी ही नहीं होनी तो किवल राम जिसे होनी तो जिसने आशा त्याग दी संसार की किवल भगवान के साथ सम्मद जोड़ लिया कि भगवान स्वामी है और मैं भगवान का दास हूँ बस वही सुखी है आशा ये शाम दासी ते शाम दासा ये ते लोकर जिसने आशा त्याग दी संसार की कामरा ये त्याग दी इच्छाएं त्याग दी अब फिर तो सारा संसार उसके लिए तुच्छ है क्योंकि वह तो भगवान का दास है सारे संसार का मालिक बनने की बजाए भी भगवान के द्वार का कुट्टा बनना भी बहुत मुची बात है कबीर दास जी तो यहां तक कहते हैं कबीर कुट्टा राम का मोधिया मेरा नाम कि कबीर तो राम जी के द्वार का कुट्टा है यह सबसे बड़ी बात है भगवान के द्वार का कुट्टा बनना तो जीवन सार्थ करने वाला है और संसार का मालिक बनना भी पता नहीं कहां कहां कौन से कौन से नरक के गड़ों में गिराने वाला है ये धन की लालसा पद की लालसा ये तो कभी चेंड लेने नहीं देगी और फिर तो भई आज का तो ये है आर्थिक यूग है हर चीज में लोग सबसे पहले पैसे को ही देखते हैं और बाजार का तो सिद्धान्त है डेमांड एंड सब्लाई जैसी मांग होगी वैसी आपूर्थी अपने आप कहीने पहीं से आही जाती है यदि मांग नहीं होगी तो वह चीजे अपने आप बाजार से दुकानों से गायक हो जाती है यदि आप सच्चे शिश्य बनोगे तो आपको सच्चा गुरू मिलेगा और यदि आप नकली शिश्य बनोगे केवल कहने के लिए शिश्य बनोगे तो फिर आपको नकली ही गुरू मिलेगा नकली के बतले नकली ही मिलता है शिश्य का मतलब क्या शिश्य केवल शब्द नहीं है शिश्र्यका मतलब जो गुरु का अनुशाशन माने है। भगवाण ये जो अनुशाशन दिए हैं सुम्य अपने श्रीमुक्षे श्रीमद्भगवत कीता है भगवान ने आप शास्त जो हैं उनके द्वारा भगवान ये अनुशाशन बताए उन्वन्त का अनुशाशन माने व्यक्ति तब वह शिष्य है ये दीव भगवान का अनुशाशन नहीं मानता गुरू का अनुशाशन नहीं मानता तो वह शिष्य असली कैसे और खुद असली नहीं शिष्य शिष्य असली नहीं तो फिर गुरू भी असली कैसे मिलेगा आस तक जितने भी संतों के नाम आपको मालूम है उन में से किसी ने भी सांसारिक चीजों की प्राप्ति करवाने का दावा बिल्कुल नहीं किया चाहे कबेरदास जी की बात कर लो चाहे कुलसिदास जी की बात कर लो चाहे सूरदास जी की बात कर लो ये तुँ उनका नाम ले रहा हूँ जिनके नामों को आप जानते है क्या करूँ अपने संपडाई के आच्छा लोगे नाम तो आप जानते ही नहीं है रामनों स्वामी जी के जीवन की घटाओं वो कहां जानते है वेदान देशिक स्वामी जी के बारे में क्या जानते है समय नहीं है कोई नहीं कहता कि उसे रुपे गिनने के लिए समय नहीं है कोई नहीं कहता कि बेंग बलेंस समालने के लिए उसके पास समय नहीं है कोई नहीं कहता कि ग्रहातों के लिए उसके पास समय नहीं है लेकिन क्या विडम मना है भगवाली के लिए समय नहीं है आचालियों के लिए समय नहीं है तो इन संतों की बात कर लूँ जो प्रसिद्ध हैं संत चाहे कभी दार्ची की बात करें चाहे सूल दार्ची की बात करें चाहे गोस्वामें तूसर दार्ची की बात करें इन में सिर्ख किसी ने भी कभी भी नहीं कहा कि उनकी अनुसार चलोगे तो उन्हें धन संपत्ति मिल जाए कि इन संतों की बात मान लो तो धन संपत्य मिल जाएगी शाद्युआ हो जाएंगे कि संतान हो जाएगी कि या दुकान दाई चल जाएगी या फैक्टरी अच्छे चलने लग जाएगी किसी भी संत ने ऐसा कहा हो तो बताई किसी संत ने ऐसा कहीं भी दावा नहीं किया और जिनोंने दावे किये वो कितने संत हैं ये भी बात आप अपने आप सोचिए समझिए भगवान ने बुद्धी दी है विवेक दिया है बड़ी विच्चत है लोगों की खुद तो अपना मूह ने धोपा रहे हैं और दूसरों को नहलाने का दावा करते हैं क्यों? क्योंकि लोग वैसे हैं जैसा खुद होता है वैसों को ही वह ढूंडता है बड़ी महत्पन बात है सो रुपे भी किसी को आप उधार देने हैं सो रुपे भी आपको उधार देने है किसी को तो आप सोचते हैं विचार करते हैं कि सो रुपे दे रहा हूं वापस ये सो रुपे मुझे मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे कि प्राप्ति के लिए जीवन है ये जीवन भगवान की प्राप्ति के लिए है भगवान की प्राप्ति के योकी बन सकें इसके लिए पता नहीं कब से कितने कितने आचाजों को भगवान ने भेजा सुयम भगवान अवतार लेकर की आए और फिर यह मानव शरीर प्राप्त होने पर फिर इस अवसर को चूब जाएं तो कितना बड़ा अपराथ है नींद में आखें बंद करके सपने देखना कोई समस्या की बात नहीं है सप नींद में सोते हैं आखें बंद करके और सपने भी आते हैं उनको आखें बंद करके सपने देखना समस्या नहीं है कम से कम आखें खोल के तो सपने मत देखो कपीर दाच ने तो एक बड़ा सुंदर पद लिखा संतों जागत नींद न कीजे कि सो तब तो आखें बंद हैं बिल्कुल ठीक है पर अब उठ गए हो जाग गए हो अब तो मत सो आखें खोल के तो मत सो पर अब तो बड़ी विचित हालत है जो जो जगाते हैं वे बुरे लगते हैं सपने दिखाने वाला अच्छा लगता है और ये सपने सब लोग के पिछे पैसे के पिछे सपने देखते हैं और सपने दिखाते हैं कहीं बड़ी सुंदर बात पढ़ी थी सारा अंदर संसार के विवहार का केवल भक्ति के द्वारा बलगता है या तो और या फिर वापस संसार की कामराओं से परिबड़ता होता है भक्ति जब भोजन में प्रवेश करती है तो भोजन प्रसाद बन जाता है लेकिन उसी प्रसाद में जब लोग प्रवेश करता है तो वह वापस साधरान भोजन बन जाता है भक्ति जब भूख में प्रवेश करती है तो भूख वरत बन जाता है लेकिन उसी व्रत में जब लोब गुश जाता है तो वहे व्रत भी यातना बन जाता है भक्ति जब पानी में प्रवेश करती है तो वहे पानी चर्णामित बन जाता है लेकिन उसी चर्णामित में जब कामना बन बुश जाती है तो वहे चर्णामित साधान पानी में बदल जाता है भक्ति जब यातना में प्रवेश करती है वहे यातना तीरत यातना बन जाती है लेकिन उस तीरत यातना में जब पैसा गुश जाता है लोग गुश जाता है तो वह यातना में बदल जाती है भक्ति जब संगीत में प्रवेश करती है तो वह संगीत भजन और किरतन बन जाता है लेकिन उस भजन किरतन में जब नाम की भूक और दाम की भूक हुश जाती है तो वही संगीत फिलमे गानों में बदल जाता है भक्ति जब घर में प्रवेश करती है तो घर ठाकुल बाड़ी में बनल जाता है लेकिन जब उस ठाकुल बाड़ी में मंदिर में लोग प्रवेश करता है तो वह धंदा बन जाता है भक्ति जब किसी क्रिया में प्रवेश करती है तो वह क्रिया सेवा बन जाती है लेकिन उसी सेवा में जब लोग प्रवेश करता है तो वह व्यापार बन जाता है भक्ति जब मानव में प्रवेश करती है तो वह मानव सामाने मानव नहीं रहता वह भर्त बन जाता है लेकिन उसी भक्त में जब लोग प्रवेश करता है तो पिर पता नहीं वह मानव कैसा लोभी और कैसा भोगी बन जाता है आज गुरु पूरिमा का पावन अवसर जीवर में पूर्टा कब आती है जब सच्चा गुरु जीवन में हो और वह गुरु हमें परमात्मा के साथ हमारे संबंद को जोड़ दे वे जब वह गुरु हमें हमारे स्वरुप का ज्यान दे दे वे जब परमात्मा का ज्यान दे दे वे जब भगवान के साथ हमारे समद्ध का ज्ञान हमें देवे तब जीवन में पूर्णता आती है बाकी जीवन में किसी चीज में किसी को भी कभी भी पूर्णता नय तो मिली और नय मिल सकती सोचते हैं लोग कि अब लक्ष होते हैं लोगों के कि सब कुछ मिल जाए लेकिन एक चीज में भी कोई भी व्यक्ति एक चीज में भी एक विश्य में भी पूरा नहीं हो सकता एक में भी पूरा नहीं हो सकता तो सारी चीजों में पूर्ण कहां से होगा जो लोग सबने दिखाते हैं कि आप सब चीजों में पूरे हो जाएंगे सब कुछ मिल जाएगा वे किल सबने हैं और सबने ही रहेंगे कि सब अच्छा हो जाएगा आपको सब मिल जाएगा किसको मिला जो कुछ थोड़ा भुद भी मिला या बहुत कुछ भी मिला वो भी कब तक के लिए हमेशा के लिए कुछ नहीं और जरा धंग से समझाने के लिए बताता हूँ एक बात गोस्व में तुसदार जी महराज का एक सुन्दर दोवा है उन्होंने वहाँ बात बताई कुछ अलग ढम से अलग विश्य में थोड़ा सा लाम नाम को अंक है सब साधन है सून अंक गए कचुहात नहीं अंक रहे दस गून जैसे कोई संख्या लिखी आपने कोई एक अंक लिखा आपने चाहे एक लिखो चाहे दो लिखो चाहे तीन लिखो तो आपने कोई अंक लिखा और उसके बाद में आपने एक शुन्य लगा दिया तो शुन्य लगा दिया क्या हुआ उस अंक का महत्यू कितना हो गया दस गूना जैसे एक लिखा है अंक और एक शुन्य लगाया तो वो एक का महत्यू कितना हो गया दस गुना हो गया लेकिन यदि आपने दूसा शुन्य और लगा दिया तो क्या हुआ उसका दस गुना महत और बढ़ गया पहले वो एक था बाद में दस हो गया फिर सोग हो गया ऐसे जितने भी शुन्य लगाते जाएंगे तो उस एक का महत तो दस गुना बढ़ता जाएगा लेकिन ऐसे शुन्य आपने कई लगा दिये और दस दस गुना महत तो उसका बढ़ता गया लेकिन वह जो एक का अंक है उस एक को हटा दो तो बाकि सारे शुन्य सारे शुन्य में ही बदल जाते हैं उस एक के जाने पर ऐसे ही क्या स्तिती है भगवान को छोड़ दो भगवान के साथ अपने सम्मंद को छोड़ दो तो फिर क्या होगा फिर भले ही कितना भी जोड़ लो भले ही कितनी भी तिक्रम कर लो भले ही कितना भी इखटा कर लो भले ही कितना नाम कर लो वो सब शुन्य ही है वो सारी की सारी चीज़े शुन्य है उन सारे शुन्यों का महत्व उस एक परमात्मा के पीछे है उस परमात्मा को छोड़ करके बाकी सारे चीज़े जो शुन्य ही है जीवन में पूर्णता कब आएगी उस परमात्मा के द्वारा ही आएगी उस परमात्मा के साथ सम्मंद है तो ही आएगी और सम्मंद कौन सा? कि वे परमात्मा हमारे स्वामी है और हम उनके दास है तो अब ये भी ध्यान रहे हमें कि हमारी इच्छा पूर्ण करने के लिए भगवान नहीं है भगवाने की इच्छा पूर्ण करने के लिए हम है चाए परमात्मा हूँ चाए सच्चे गुरु हूँ वे हमारे मन की योजनाओं को पूरा करने के लिए नहीं है भगवान हूँ और जो सच्चे गुरु है वे हमारे मनी की योजना को पूरा करने में नहीं लगते वे परमात्मा की योजना को हमारे द्वारा पूरा कराना चाहते है हमारे जीवन की साथ अक्ता किसमें उस योजना में लगाएंगे और आज का समय देखी क्या हालत है कोरोना वाइरस का कितना दुनिया में आतंग फिला है लेकिन इस समय सारे चमतकारी लोग गायब सारे चमतकारियों के सारे चमतकार गायब पहले लोग क्या पता क्या क्या दावे करते थे ये ताविज ले जाओ, तुम्हारा कष्ट मिढ जाएगा, ये यंत्र ले जाओ, ये मंत्र ले जाओ, तुम्हारा ये रोख दूर हो जाएगा, तुम्हारी ये समस्या दूर हो जाएगी, और भी कैसे कैसे लोग, यहां करपा हो जाएगी, करपा हो जाएगी वाले, और लोग तीवी पर चलाते थे अपना कितने लोग भारत में भी हजारों मिशनरी लोग घूमते लेते थे भारत में पैसा दे दे कर लोगों को कनवर्ट करने के लिए या चमतकार की बातें बोलकर लेकिन दुनिया में हजारों पादरी मरद है किसी पादरी का कोई चमतकार काम नहीं आया सारे चमतकारी का अब जब ये कोरुना वाइरस ठीक हो जाएगा तब ये सारे चमतकारी फिर अपने अपने बिलों से निकल के आएगे अब ये कोई सामय नहीं आएगा क्या गड़मना है दुनिया में दीरवाना में मंदल की परिक्रमा में भगवान के सामने एक दोहा लिखा हुआ है परिक्रमा में सत्रक दोहे और चोपाईया लिखी हुई है वहाँ पर एक दोहा लिखा हुआ है कबीरदाश जी का कबीरा कल्यूग कठिन है साधू नमाने कोई कबीरदाश जी कहते है ये कल्यूग बड़ा कठिन समय है किसके लिए दुष्टों के लिए नहीं साधू के लिए कि साधू को कोई नहीं मानता साधू की कोई नहीं सुनता साधू का आदर नहीं है किसका आदर है कामी, क्रोधी, मस्खरा, तिनका आदर होए जो संसार के विश्यों में उल्जे है चल, कपट, राग, देश लोग मोह में उल्जे है दुनिया को खुश करने के लिए मस्खरे बनने के लिए त्यार बेटे है ऐसे लोग का आदर होता है आप बाकी भी देखी दुनिया में देखी नेता, अभी नेता, हेरो, हेरोईन उनके फेस्बुक को देखो उनके यूटूब को देखो करनों लोग फोलोगा होते हैं उनके लेकिन सच्चे संत को कौन ढूनता था, कौन चाहता है राम सुग्दाजी महराज की कौन से कुस्तव को आपने पढ़ा डोंगे जी महराज की, कौन से कुस्तव को आपने पढ़ा जिस संपडाए की आप हैं इस संपडाए की कौन से कुस्तव को आपने पढ़ा और समझा कहेंगे लोग की क्या करें, समय नहीं है समय नहीं है लेकिन जो भी आपके फैवरिट हेरो हेरोईन है उनकी कौन से फिल्म आपने छोड़ दी बड़ी विच्चतर हालत है सपने दिखाने वाले अच्छे लगते हैं और सपनों से जगाने वाला पुरा लगता है सपने दिखाने वाले धन के पहाड़ पर बैठे रहते हैं बड़े बड़े पदों पर बैठे रहते हैं सपने दिखाने वाले पहले तो संसार के सपने दिखाते हैं तेरी दुखान अच्छी चलेगी, तेरी फ्रेक्टरी अच्छी चलेगी, तेरा विवा हो जाएगा, तेरे संतान हो जाएगी, तेरे कोता हो जाएगा इस से आगे ये सपने दिखाते हैं, तेरा बड़ा नाम हो जाएगा फिर दूस्से दुनिया की बाते करते हैं इतनी भेट कर इतना बड़ा भून बना दे ऐसा मंदिर बना दे तेरा बड़ा पुझ्य होगा तुझे स्वर्ग मिल जाएगा लेकिन ये दान थोड़ी है नेता अभी नेता भी सपने दिखाते हैं और ऐसे लोग मंदिर में जाकर भी भगवान को नहीं देखते सपने ही देखते हैं जब किसी कामरा से दान किया गया वह दान नहीं है साप्तिक दान तो बिल्कुल नहीं है श्रीमत भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ट ने स्पर्ष्ट कहा सोयम अपने श्रीमुक से दातव्यम इतियत दानम दीयते नुपकारिने देशे काले चपातेचाय तब दानम साप्तिकम स्मितम जिसने पहले कभी हमारा उपकार नहीं किया और जिससे आगे भी हमें कोई लाब नहीं होने वाला लेकिन जो पात्र है उस व्यक्ति को दिया गया दान वह सात्रिक दान होता है जहां हम पहले ये मान लें कि मेरी वस्तु अबर में दे रहा हूँ ये दान नहीं है ये साथ्क दान नहीं है ये माला जाएं कि वस्तु संसाल में ये वस्तु है वो सबकी है यह मान करके जो दान देगा अपना अधिकार मान के दान देगा तो भैज दान नहीं है स्वामिर राम सुझाजी महराज ने श्रीमत भवद्धीता की सादक संजीवनी के अप्छा में स्पर्ट लिखा है कि वापस कुछ पाने की कुछ कामना हो कि मैं दान करूँ और उस दान के बदले में मुझे ये लाब हो जाए ये तो राद सिगदान है ताम सिगदान है ये कोई साद्गदान नहीं है स्वार्थ गुद्धी हो केवल खुद के लाब के लिए चाहे यग्य करो चाहे तप गरो चाहे दान करो चाहे पाट करो ये सब राक्षिसी सुभाव है आसुरी सुभाव है राम सुदाजी महरद ने गीता की राख्या में इस परक लिखा श्रीमक भवद गीता के अनुसान दूसरों के कल्यान के लिए दूसरों के हिद के लिए किया गया कर्म यग्य है और बिना इसी व्यक्तिकद लाब के कर्तोय माने के दिया गया डान वही साप्तिकदान है और यह भी याद रहे कि भले ही स्वर्ग की प्राक्ति भी हो जाए किसी को उसके पुन्य से लेकिन वह स्वर्ग हमेशा के लिए स्थाई नहीं है जितना आपका पुन्य का भंडार है उसके अमसार आपको इस संसाल में कुछ सुविधाय मिल जाती हैं और वैसे ही परलोग में सुविधाय मिल जाएंगी लेकिन जैसे ही धन समाप्त होता है होटल में यदि आप कमरे का क्राय नहीं चुका सकते तो वहां से आपको निकाल देते हैं वैसे ही पुन्य समाप्त होने पर स्वर्ग से भी निकाल दिया जाता है तेतम भुक्तवा स्वर्ग लोकम विशालम क्षिणिय पुन्य मर्ट्य लोके विशनिती वह तो केवल और केवल परमात्मा का भगवान का वैकुंड घाम है जहां प्रवेश मिलने पर वापस किसी को नहीं लोटना पड़ता है यद गत्वान अनिवर्तंते तद्धाम परममम है उस परमधाम की प्राप्ति कैसे हो उन परमात्मा की प्राप्ति कैसे हो उसके लिए ही तो हमारे वेदान दिश्म स्वामी जी ने इस परमधा सोपान की रचना की जो सच्चे आचारे होते हैं सच्चे गुरू होते हैं वो संसार की कामनाओं की पूलती के उपाये नहीं ढूरते और नहीं बाढते संसार की चीजों के उपाये बताते नहीं गुनते सच्चे आचार्य सच्चे गुरू तो भगवान की प्राप्तिकाही उपाए बताते है अब ये बात लग है कि दुनिया का मामला तो ऐसा है कि वहाँ भगवान को चाहता कौन है तो दुनिया में कौन क्या चाहे जो आचार्य है वे दुनिया की पसंद दे की काम नहीं करते वे भगवान की पसंद देते है कि भगवान को क्या चाहिए उनकी दुष्टी दुनिया पर नहीं होती कि दुनिया को क्या चाहिए उनकी दुष्टी भगवान पर होती है कि भगवान क्या चाहते है श्री वेदान दिश्क स्वामी जी ने जो यह रचना की परवंबद सोपान की तो उनकी प्रशिंशा करते हुए इस्तुति करते हुए कहा गया वियाजी कृत्यवि मुक्ति सौध पदवी सोपान सब वर्ननम शारी रानवरत्न जातम यह प्राची कशत सर्वश है तस्मिन तिश्थती वेंकटेश्वर कवो श्रीभाश का रोप में यंकन चित पुरुशम युपास दुमये मागा मनह स्वस्तिते कि जिन वेदान दिश्क स्वामी जी ने रामान स्वामी जी के समान कारे करते हुए इस परंपत सोपान के बहाने से वेदान दिश्क स्वामी जी को बारम बार पर नाम है उन वेदान दिश्क स्वामी जी को छोड़के किसी और में अपने मन को मत लगाओ इसे में तुमारा कल्यान है अपने मन को समझाते हुए परशिंशा की गई इस गंत की भी और वेदान दिश्क स्वामी जी की भी किसमे नमस्तु बुर्वे ताग्दिश विभवायाय विंक टीशायय प्रावरत्य जनानाम भूमव परम बदहर में सोपानां उन वेदान दिश्क स्वामी जी को श्री वेदान दिश्क स्वामी जी के लिए बारम बार परणाम है जिनोंने परम पद रूपी प्रासाद पर चड़ने के लिए सूपान का निर्मान करके सब के लिए यह मार्ग सुलब किया यह सीड़ी सब के लिए सुलब की सुना था शायद आप लोगोंने भी सुना हो रावन भी सीड़ी बना रा था एक स्वर्ग की सीड़ी कि ताकि सीधे स्वर्ग तक जा सके कोई भी जा सके कई कथानक आते हैं परमाणों के बारे मैं नहीं पता है लेकिन सुनी हुई बाते हैं कि शिवजी किस्तुती की और शिवजी को प्रसंद किया और वर्दान प्राक्त किया कि स्वग की सीधे बना सकूँ शिवजी ने एक शेख लगा दी कि एक दिन में पांच सीधे बना दो तुम स्वग तक जाने के लिए पांच सीधे तुम बना दोगे तो आगी की व्यवस्ता कर दूंगा रावन ने चार सीड़ियां बना दी एक दिन में पांचवी सीड़ी भी बनाने वाला था पर लापरवाई कर गया और सोता रह गया और सर की सीड़ी बना भी ले तो क्या होगा ये जो दुनिया की धन संपत्ति प्राप्त करने की मान पतिष्ठा प्राप्त करने की जो सेड़ियां है ये सेड़ियां काम नहीं आती दुनिया के बड़े बड़े भवन भी कब तर टिगने वाले हैं दुनिया में बड़ी से बड़ी चीज बना लो ये सब पानी में खींची हुई लकीरों के सवान है जो अंदर से जितना ज़्यादा खाली होता है वह बहार की चीजें उतनी ज़्यादा एकटा करना चाहता है अंदर से जितना खाली उतना बाहर बड़पन दिखाना चाहता है जो आध्याद में ज्ञान से खाली होता है वह बड़े बड़े भवन खड़े करना चाहता है जो ज्ञान के धन से खाली होता है भक्ति के धन से खाली होता है वह सांसारिक धन को एकटा करने में लग जाता है जो भगवान का दास होता है वह अपने आप में पूरा होता है और जो भगवान का दास नहीं होता है वह सिर्फ धन का दास होता है संसार का दास होता है नाम का प्रस्थिका गुलाम होता है सच्चा शिष्य, सच्चा गुरू भगवान की प्राप्ति के मार्ग पर चलते हैं और कसोटी वही है कि हम क्या कर रहे हैं ऐसा जिसके द्वारा हम भगवान की कृपा के योग की बन रहे हैं क्या हम भगवान की कृपा की योग की बन रहे हैं या भगवान से दूर जा रहे हैं कसोटी वही है संतों का कोई लोग नहीं होता संतों की रुची तो केवल कल्यान करने में होती है ब्रह्मानन नाम के एक बड़े अच्छे संत कवी होए उन्होंने बड़ा सुंदल एक पद लिखा संत परमहितकारी जगत में संत परमहितकारी की संत से बड़ा हितकारी कोई नहीं दुनिया में सब स्वार्थी हैं सब मतलब से मतलब रखते हैं बिना स्वार्थ के कुछ करता है या तो परमात्मा कृपा करते हैं या संत करते हैं प्रभूपद प्रकट करावे प्रीती भरम मिटावे भारी सच्चासंत भगवान के चर्णों में प्रियम उत्पन्द करते हैं मन के भरम को मिटाते हैं परम कृपालू सकल जीवन पर हर प्राणी प्रकृपा करते हैं यह नहीं देखते कि किस पर क्या करने से क्या लाब होगा, वो सब पर दया करते हैं, सब पर कृपा करते हैं, हरी सम सतल दुखहारी, भगवान की तरह सब के दुखों को दूर करने का प्यास करते हैं, त्रिगुना तीत, फिरत तन त्यागी, रीत जगत से न्यारी, परमपद सोपान गंध में नो पर्व हैं नो सीड़ी बताई गई नो पर्व के रूप में नो विभाग हैं नो अध्याय हैं इनमें पर्थम जो विवेक पर्व है इसके आरम में पहले ही शुरुवात में ही वेदान देशिक स्वामी जी बड़े सुन्दर ढंग से बता रहे हैं कि यह है जो सोपान है यह जो सीड़ी है यह जो परमात्मा की प्राप्ती यह जो भगवान की श्री चरणों तक की प्राप्ती का जो मार्ग है यह सीड़ी में नहीं बनाई है यह तो भगवान नहीं किवल मेरे माध्यम से प्रकट की है इसका निर्माता मैं नहीं हूँ इसके निर्माता स्वयम भगवान श्रीपति श्रिमन नारेंग नहीं है सेयम सोपान पदवी शी मता विहीता स्वयम शुद्व सत्मयम रत्यान स्वयस ओधुं नेतु मिच्छता सीधी सी बात है कि यहाँ पर वास्तम में भगवान के तरफ कौन चलना चाता है जो सच्चा भगत होगा जो जिनकी दृष्टी जिनका लक्ष भोतिक ही भोतिक है वो तो इसी चक्र में ही चलते रहेंगे और जो कोई सच्चा पात बन जाता है भगवान की कृपा की तो निरंतर बढशा होती ही रहती है लेकिन जो सच्चा पात बनता है वह भगवान की कृपा का अन्वव करके संसार के जाल से मुक्त होकर भगवान की प्राप्ती के लिए भगवान की श्री चर्णों की सानित्दी के लिए उनकी तरफ आगे बढ़ता है बाकी चिंटन आगे क्रमिशा करेंगे इस समय इस विश्य को यही विराम देते हैं जैश्रमना रहे